Share बाजार में निवेश की दुनिया लगातार बदलती रहती है, ऐसे में संभावनाओं को पहचानना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। एक प्रमुख वित्तीय सलाहकार कंपनी ने हाल ही में तीन Stocks की पहचान की है, जिनकी बुनियादी संरचना मजबूत है और अगले साल में इनके अच्छे रिटर्न की संभावना है। इन कंपनियों का चयन विभिन्न सेक्टर्स से किया गया है, जो पोर्टफोलियो में वृद्धि का एक संतुलित दृष्टिकोण प्रदान करती हैं। आइए इन शीर्ष Stocks और उनकी संभावनाओं को समझें। एक, अंबुजा सीमेंट। टारगेट प्राइस आठ सौ रुपये। वर्तमान प्राइस 27 सितंबर 2024 छः सौ बत्तीस रुपये। संभावित वृद्धि 26 प्रतिशत। अंबुजा सीमेंट निर्माण सामग्री क्षेत्र में सबसे आगे है। देश में बुनियादी ढांचे के विकास के चलते उच्च गुणवत्ता वाले सीमेंट की मांग बढ़ रही है। अंबुजा सीमेंट की मजबूत बाजार स्थिति और परिचालन दक्षता इसे निवेशकों के लिए एक उत्कृष्ट विकल्प बनाती है। दो, H D F C life. Target price नौ सौ रुपये। वर्तमान प्राइस 27 सितंबर 2024 सात सौ तैंतीस रुपये। संभावित वृद्धि तेईस प्रतिशत। वित्तीय सुरक्षा के प्रति बढ़ती जागरूकता के साथ एच डी एफ सी लाइफ बीमा उद्योग में एक अग्रणी बनकर उभर रहा है। इसके नवीन उत्पाद और तेजी से बढ़ता विकास इसे दीर्घकालिक धन सृजन के लिए एक आकर्षक विकल्प बनाते हैं। तीन, वरुण बेवरेजेस। टारगेट प्राइस सात सौ चालीस रुपये। वर्तमान प्राइस 27 सितंबर 2024 610 रुपये। संभावित वृद्धि 21 प्रतिशत। वरुण बेवरेजेस अपने विविध उत्पाद पोर्टफोलियो और रणनीतिक बाजार पहुंच के साथ पेय उद्योग में अच्छी पकड़ बना रहा है। बदलते उपभोक्ता रुझानों और ताजगी भरे पेय की बढ़ती मांग को देखते हुए ये निवेश के लिए एक अच्छा विकल्प है। निष्कर्ष, समझदार निवेशकों के लिए विविध विकल्प। अंबुजा सीमेंट, HDFC लाइफ और वरुण बेवरेजेस ये तीन Stock अलग अलग क्षेत्रों से चुने गए हैं, जो आपके पोर्टफोलियो में वृद्धि के लिए एक संतुलित मिश्रण पेश करते हैं। इनके अनुमानित रिटर्न 9 प्रतिशत से 26 प्रतिशत तक हैं, जो आपको स्थिरता और विकास की अच्छी संभावनाएं देते हैं। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।